नमस्कार, कैसे हैं आप? सालों तक बॉलीवुड में अपना एक छत्र राज करते हुए सनातन साजिश का सबसे बड़ा खिलाड़ी जावेद अख्तर अब शिकंजे में आ गया है। मुंबई के अंधेरी वेस्ट की एक अदालत ने जावेद अख्तर को वारंट जारी कर 5 अगस्त को पेश होने का आदेश दिया है। जावेद अख्तर अक्सर अपनी फिल्मों में अपने एक छत्र राज के लिए जाना जाता है। सलीम जावेद की इस जोड़ी ने 70 और 80 के दशक में कोहराम मचा रखा था, लेकिन लोगों ने इसे समझा ही नहीं। शबाना आजमी और अपनी पत्नी शबाना आजमी के साथ जावेद अख्तर खुद दोनों राज्यसभा का सांसद हुआ करता था। सालों राज्यसभा का सांसद का इनाम congress राज में जावेद अख्तर को संभवतः सनातन पर साजिश के लिए मिलता था। अपने दौर में अमिताभ बच्चन जैसे सुपरस्टार से जावेद अख्तर वह सब बुलवाता था जो वो चाहता था। बाद में जावेद अख्तर के प्रभाव से खान गैंग बॉलीवुड में सक्रिय हुआ और उसका दबदबा चला। बीफ ईटरों का बढ़ता प्रभाव, जावेद अख्तर का दबदबा, माना जाता है कि जावेद अख्तर का दाऊद से जो रिश्ता रहा उसके कारण जावेद अख्तर ने जो चाहा बॉलीवुड में वही हुआ और वो हर किसी को दबाव के डाल करके अपने मुताबिक काम करने को प्रेशर डालता था। लेकिन सालों तक जावेद अख्तर के षड्यंत्र पर किसी ने मुंह नहीं खोला। कंगना रनावत वो शेरनी निकली। रनावत ने मुंबई में जावेद अख्तर के खिलाफ कंप्लेन किया। सालों तक उस कंप्लेन के कोई मायने नहीं रहे, क्योंकि उस समय उद्धव ठाकरे की सरकार थी और वो congress के दबाव में थी। अब अंधेरी वेस्ट की कोर्ट ने जावेद अख्तर को आपराधिक धमकी देने के मामले में और एक महिला को अपमानित करने के मामले में वारंट जारी कर सशरीर पेश होने के लिए कहा है। वैसे पिछले दिनों जावेद अख्तर को बड़ी राहत इस मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट की कोर्ट से मिली हुई थी, तो यह माना जा रहा था कि संभवतः जावेद अख्तर ने वहां भी अपना खेल कर दिया।
लेकिन जावेद अख्तर को जो वारंट जारी किया गया है उसमें यह कहा गया है कि जावेद ने 2016 में कंगना रनावत को मुंबई स्थित अपनी कोठी पर बुलाकर अपमानित किया, धमकाया और कंगना की निजी जिंदगी में हस्तक्षेप करने की कोशिश की। दरअसल कंगना रनावत का व्यक्तिगत रिश्ता ऋतिक रोशन से रहा। राकेश रोशन के पुत्र ऋतिक रोशन से जो उनके रिश्ते थे उसको लेकर कुछ विवाद हुए। कंगना ने इसके बारे में बाहर बयान दिया। राकेश रोशन का भी जावेद अख्तर के साथ ऐसे रिश्ते रहे और इसी को सेट करने के लिए सेटर जावेद अख्तर ने अपने घर पर कंगना को बुलाया। ये शिकायत कंगना ने पुलिस में की। कंगना की शिकायत के मुताबिक जावेद अख्तर ने कहा कि तुम्हें नहीं पता कि वो कितने प्रभावशाली आदमी हैं, बर्बाद कर दी जाओगी, बर्बाद कर दूंगा, ऐसी धमकी उसे दी गई। इस मामले में कंगना रनावत ने हर्जाना भी मांगा था और ये मांग की थी कि जबरन वसूली उससे की गई। इस मामले को मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट ने खत्म कर दिया, मतलब कंगना रनावत ने जो ये आरोप लगाया था वो आरोप हटा दिया गया, लेकिन आपराधिक धमकी, आपराधिक षड्यंत्र रचने के मामले में जावेद अख्तर अब शिकंजे में फंस गया है। सालों तक आपने जावेद अख्तर को टेलीविजन चैनलों पर ज्ञान बघारते देखा होगा, नैतिकता का ज्ञान देते रहे हैं जावेद अख्तर, और पार्लियामेंट में हमने खुद भी उन्हें राज्यसभा से कई बार निकलते हुए MEDIA को ज्ञान बांटते हुए देखा है। बौद्धिकता का आवरण ओढ़ा जावेद अख्तर अख्तर का चरित्र कैसा रहा वो कंगना रनावत की शिकायत के बाद मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट द्वारा जारी इस वारंट में सामने आ जाएगा। उम्मीद की जानी चाहिए कि जावेद अख्तर पर शिकंजा कसेगा और मामला यहीं तक नहीं रुकेगा। अब वो लोग भी सामने आएंगे जिसे जावेद अख्तर ने धमकी देने का ठेका ले रखा हुआ था। क्या जावेद अख्तर का ये धंधा था और इसीलिए जावेद अख्तर ऐसे जो ऐसी लड़कियां फिल्मों में जिनका कोई बैकग्राउंड नहीं हो फिल्म इंडस्ट्रीज से, ऐसे नायक जिनका बैकग्राउंड ना हो, उसे चलने नहीं दिया गया। सालों तक जावेद अख्तर का ऐसा ही वर्चस्व रहा। ये तीनों खान गैंग उसी के आशीर्वाद से फलते फूलते रहे। सत्तर के दशक में हर स्क्रिप्ट में सलीम जावेद की जोड़ी होती थी और उस जोड़ी ने कैसे बॉलीवुड के फिल्मों को सनातन के प्रति नफरत का एक ऐसा संदेश दिया, ये सालों देखा गया है। उम्मीद की जानी चाहिए कंगना रनावत की तरह लोग बाहर आएंगे और ऐसे ऐसे शरारती लोग, ऐसे ऐसे मुखौटों के खिलाफ मुखर होंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।